अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows Z5 के साथ बिल्कुल फ्री।
खादिम, पालकी रोको।
जी बेगम साहिबा, क्या हुक्म है बेगम साहिबा?
सुनो खादिम, हमारे मुंह का जायका बिगड़ चुका है।
बेहद माफी चाहूंगा बेगम साहिबा, आप दिन रात पीती रहती हैं, इसलिए जायका तो बिगड़ेगा ही।
अरे पीते हैं तो होश में हैं, ना पिए तो क्या करें? जो गुजर गए हैं उनका फातिहा पढ़ लें।
बेगम साहिबा मैं
कुछ ना कहो खादिम, हमने कहा तुमसे हमारी जुबान कड़वी हो चुकी है, हमारी जुबान का जायका बदलो। जाओ हमारे लिए चखना पेश करो।
जी बेगम साहिबा।
तखलिया। खादिम, ये क्या जगह है दोस्तों, ये कौन सा दयार है? हदे निगाह तक जहां गुबार ही गुबार है।
हमने कहा बेगम साहिबा, ये कसूर आपकी निगाहों का है जो सिर्फ गुबार ही गुबार देखती हैं। अपनी इन बेबाक नजरों से कहें कि कभी हमारे खीरे पे नजर डालें।
अरे वाह, खीरे, खीरे तो हमें बहुत पसंद है मियाँ।
आपको देख के मालूम चल गया था मुझे कि खीरों का खास शौक फरमाती हैं आप।
<laughs> बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने खीरे वाले। आ, तो बताइए कौन कौन सी नस्ल के खीरे हैं आपके पास?
हमारे पास गुलफाम है, गुलरेज है, गुलबदन है, गुलपनाग है, गुलख्वार है, गुलस्वार है और गुलकंदी है।
वाह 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 वाह, आपके पास तो बहुत ही उम्दा नस्ल के खीरे हैं मियाँ।
बेगम साहब आप दिल तोड़ने वाली बात कर रही हैं, ये खीरे नहीं है, ये हीरे हैं, हीरे।
वैसे हमें गुलखार नस्ल के हीरे खीरे बहुत पसंद हैं।
बेशक आपकी पसंद की तो दाद देने का दिल कर रहा है। भाई देखिए क्या है, गुलखार जो किस्म का जो हीरा, बड़ा ही हसीन, बड़ा ही सुडौल, और मजे की बात यह है कि खुरदरा भी है।
हमें खुरदुरे खीरे बहुत पसंद हैं।
बेशक बेशक।
तो खीरे वाले हमारा एक काम कीजिए, हर रोज हमारी हवेली पर खीरे पहुंचा दिया करो।
बेशक बेगम साहिबा, खीरे ले आएंगे आपकी हवेली पे, जो कहेंगी वो ले आएंगे।
न गुल अपना न खार अपना, न जालिम बागबां अपना, बनाया आह किस गुलशन में हमने आशियां अपना।
लगता है आपकी गुल और खार से खासी दोस्ती है।
गुल तो बेवफा है, खार अपना है। वो कहते हैं ना मियाँ कि गुल से खार बेहतर है जो दामन थाम लेते हैं।
बेशक बेशक।
खैर, आओ कभी हमारी हवेली पर अपने खास खीरे लेकर।
आ जाएँगे बेगम साहिबा, जब बोलेंगी तब आ जाएँगे, हाजिर हो जाएँगे।
आदाब।
आदाब।
ऐसे क्या घुर रही हो यार?
माफ करना बेबू, लेकिन तुम एक नंबर के बेहया और बेशर्म किस्म के इंसान हो।
क्या हुआ?
तुम एक नंबर के फ्रॉड हो।
मैं अचानक से फ्रॉड कैसे हो गया यार?
एक तो तुमने मुझसे झूठ बोलकर शादी की कि तुम एक करोड़पति इंसान की औलाद हो, और उसके बाद भी तुम शादी के बाद अंगूरी जी के साथ फ्लर्ट कर रहे हो।
माफ करना, तुम भी कोई दूध की धुली हुई नहीं थी, तुम भी एक नंबर की काइयाँ तवाइफ थी।
तवायफ के भाभी जी के खिलाफ एक शब्द भी नहीं सुनेंगे हम।
आप तो ज्यादा पजामे के बाहर निकलिए ही ना लड्डू के भैया। हाँ, अपनी पत्नी को छोड़कर तवायफ के पीछे पड़े हुए थे आप, लाइन मार रहे थे उसके ऊपर।
अरे समझा करो पगली, वो तो प, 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 पैरा ब, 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 हाँ वो वो था।
Parallel world.
चुप! कोनो भी दुनिया हो, अपनी पत्नी को छोड़कर कोनो पराई औरत पर नजर डालना अच्छा बात है का?
लौंग चाचा, थोड़ी सॉस भी देना जरा, चिली सॉस थोड़ी एक्स्ट्रा देना। ओके।
Chilli sauce.
Tiwari ji, ओ तिवारी जी, तिवारी जी, चिली सॉस। हाँ।
ओए, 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 कहीं निकल तो नहीं लिया ये?
तिवारी जी,
हाँ, हाय।
तिवारी जी,
नाम मत लीजिए अपनी गंदी जुबान से हमारा।
अबे ओए, ये बता तू इतना छिला हुआ क्यों है भाई? है
ये आपके जो लाडले भतीजे हैं ना, ये हमें छीलने की फिराक में थे। दूसरी दुनिया में इन्होंने हमारे नाम की सुपारी ली थी।
तिवारी जी, आप तो कत्था चुनने के काबिल भी नहीं है, सुपारी को क्या लेगा आपके नाम की। आप एकदम बैल बुद्धि हैं, बैल बैल बुद्धि।
क्या क्या बगा आपने?
आपको याद नहीं है सक्सेना के साइंटिस्ट अंकल ने क्या कहा था? क्या कहा था कि जो उस दुनिया में देखो उसका इस दुनिया से कोई लिंक नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। समझे? समझे कि नहीं समझे?
हाँ हाँ भाई, हाँ ठीक है, कहा था।
लीजिए खाइए।
बताइए।
और इतनी सी बात आपकी बुद्धि में नहीं बैठ रही है।
अरे कैसे बैठेगी यार, बैल बुद्धि है ना।
अबे ओए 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 ओए, इतना चिली सॉस डालेगा तो मामला सुबह छिली छिली हो जाएगा।
हम देखना चाहते हैं कि हम ज़िंदा बचे भी थे कि नहीं।
उसके लिए तो आपको सक्सेना के अंकल के पास जाना होगा। वो ही खिलौने की वजह से ये मालूम पड़ सकता है कि तिवारी जी के खिलौने में चाबी बची हुई है या नहीं।
Hello hello three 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 वो टेलीस्कोप वाले साइंटिस्ट का इंफॉर्मेशन मिल गया है। Over welcome welcome welcome.
Saxena ji, दरवाज़ा खोलिए।
Saxena ji अरे कहाँ मर गए?
क्यों मर रहे हैं आप लोग यहाँ पे? I like it
Complimentary भाई भाई क्या बदतमीजी है ये?
बदतमीजी तो आप दोनों ने की है भैया लोग। क्यों आए आप लोग यहाँ पे? भाई माँ, माफ़ कीजिएगा, आप दोनों से नहीं कह रहा हूँ ये बात। मैं इन दोनों कमीने भैयाओं से ये सवाल कर रहा हूँ, क्या लेने आए आप दोनों यहाँ पे?
अरे हम वो अंकिल से मिलने आए हैं।
अंकल से मिलने आए हैं? अरे अंकल को तो बुरी तरह से फंसवा दिया आप लोगों ने। अभी तक चाइनीज़ लोगों ने उनका फॉर्मूला छीन के पता नहीं शायद दूसरी दुनिया में भी पहुँचा दिया होगा उनको।
कैसी बातें कर रहे हैं आप सक्सेना जी?
अंकल जी को चाइनीज़ लोगों ने पकड़ लिया।
हाँ भाभी माँ, इन दोनों भैया लोगों ने जो किया है आप सोच नहीं सकती हैं। ऑलरेडी चाइनीज़ लोग मेरे अंकल के पीछे पड़े हुए थे। इन दोनों ने उन लोगों को कंफर्म न्यूज़ दे दी कि मेरे अंकल यहाँ रुके हुए हैं।
दिया।
आप दोनों कहीं चाइनीज़ जासूस तो नहीं है? आप दोनों मुझे चाइनीज़ लग रहे हैं।
अरे यार क्या बकवास कर रहे हैं? हम शुद्ध भारतीय हैं।
और ये तो खास तौर से बड़े शुद्ध हैं, देखिए ना।
अरे अगर शुद्ध भारतीय हैं तो आपने इतना बड़ा गुनाह क्यों किया?
Z5 ऐप डाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री।